दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं BIM का अगर इंटरव्यू है तो उसमें कौन कौन सी चीजें आपको पढ़ के जानी चाहिए और क्या क्या पूछ सकते हैं आपसे, Technical एंड नॉन टेक्निकल दोनों किस तरीके से आपके कॉन्सेप्ट को चेक करेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको शेयर भी करिएगा, क्योंकि ये सब वीडियो सिर्फ आपके लिए बन रहे हैं, आपके फायदे के लिए बन रहे हैं, तो आपको इसको शेयर जरूर करना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं Unique Civil यानी मेक योरसेल्फ यूनिक। दोस्तों अगर आपका BIM या बीम का इंटरव्यू है, पहले तो मैं इंटरव्यू स्टार्ट होने से पहले ही आपको एक चीज बताना चाहूंगा, बीम और BIM एक ही है। अब वो बीम मत समझ लेना कॉलम बीम वाला, BIM means building information modeling, BIM उसी को बोलते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो यही, कई बार मैंने देखा टेलीफोनिक इंटरव्यू में लोग गलत कर देते हैं, उससे पूछा था what you know about BIM, क्योंकि HR वगैरह जब क्वेश्चन पूछता है ऐसे पूछ लेते हैं, तो क्या होता है सामने वाले को समझ आता है उसको BIM पूरा आ रहा है, उसको बीम तो पता ही नहीं है। तो building information modeling में कौन कौन सी चीजें आपको पढ़ के जाना चाहिए, ऐसे इंटरव्यू में आपसे कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसको आपको समझना पड़ेगा। अब देखो यार, तुम बीम मीन्स बिल्डिंग के बारे में पढ़ने के जा रहे हो, तो सबसे पहली चीज बिल्डिंग बनाओगे कैसे, यानी बिल्डिंग बाय लॉ, पहली चीज आपको पढ़ के जानी पड़ेगी। दूसरी चीज, बिल्डिंग जब बना रहे हो उसके लिए अभी गवर्नमेंट के कौन कौन से एक्ट हैं, सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट है RERA, real estate regulation authority 2016। उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आई बटन पर देख लीजिएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा आपको। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिल्डिंग, और बिल्डिंग बाय लॉ का भी मैं एक वीडियो बनाया हुआ, आप प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा। अब इसके बाद तीसरी चीज क्या आपसे पूछ सकते हैं, वो तीसरी चीज आपसे पूछ सकते हैं क्या होता है 3D क्या होता है, 4D क्या होता है, 5D क्या होता है, 6D क्या होता है, 7D क्या होता है। आपको किस चीज के बारे में पता है? आपको जितना पता हो उनको बताइए जरूर। बताइए कैसे, आपको मैंने पहले ही बताया 2D क्या होता है, 2 डायमेंशनल होता है जिसमें हम autocad यूज करते हैं। 3D क्या होता है, 3 डायमेंशनल, जिसके अंदर लोग revit यूज करते हैं, अच्छे से मॉडल्स तैयार करके दे सकते हैं, स्केचअप यूज कर सकते हो, 3ds Max use कर सकते हो, सबके लिए यूज कर सकते हो। 4D क्या होता है, टाइम के साथ आपको एनिमेट करना होता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, 4D बोलते हैं। टाइम और मनी मीन्स उसका शेड्यूलिंग करके अगर आप एनिमेट करते हो तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, 5D बोलते हैं। इस पे मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ था। 6D क्या है, आप इलेक्ट्रिसिटी कैसे चेक करोगे, वहां पे वो आपका घर इको फ्रेंडली है कि नहीं, उसमें कितना वेंटिलेशन आ रहा है, ये सारी चीजें आपको कैलकुलेट करने के लिए आपको 6D का यूज करना पड़ता है। 7D क्या होता है, 7D में आप लोग क्या करते हो, जितनी भी चीजें हो उनको ओवरऑल चेक करते हो कि क्या सब प्रॉपर वर्क कर रहे हैं कि नहीं, नहीं कर रहे हैं तो क्या करना पड़ेगा, ये सारी चीजें हम लोग 7D में कवर करते हैं।
इसके साथ ही साथ आपको उसमें बीम में पूछ सकते हैं ये है क्या, इसमें स्ट्रक्चर क्या होता है, मीन्स स्ट्रक्चर में आपको क्या पढ़ना आना चाहिए, आपको बीम कॉलम के साइजेस, स्लैब के साइजेस, ये सारी चीज़ें, इसमें रेनफोर्समेंट कैसे प्रोवाइड करेंगे, उसकी शेड्यूलिंग कैसे करेंगे, एस्टिमेशन कैसे करेंगे, इसके बारे में बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए। कवर कैसे प्रोवाइड करेंगे रेविट स्ट्रक्चर में, ये देख लीजिएगा। रेनफोर्समेंट डिटेलिंग कैसे करेंगे, अच्छा स्टीरप्स क्या होता है, टाइस क्या होता है, अच्छा ये डिफरेंस होता है, सेप कोड किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, सेप कोड कैसे लगाएंगे, इसके बारे में थोड़ा सा स्टडी कर लीजिए। इसके बाद आपको बीम के बारे में आपसे पूछेंगे आर्किटेक्चर में आपको क्या पता है, पहला तो बिल्डिंग बाय लॉ तो पूछना ही पूछना है, दूसरा कितना मार्जिन फ्रंट में छोड़ेंगे, कितना बैक में छोड़ेंगे, कारपेट एरिया क्या होता है, बिल्टअप एरिया क्या होता है, इसके डिफरेंस क्या है, सुपर बिल्टअप एरिया क्या होता है, इसके बारे में समझना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि इसके बारे में कि सुपर बिल्टअप एरिया क्या होता है। सब मैंने बताया हुआ है, आप बस चेक करो, आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा इंटरव्यू से रिलेटेड और civil engineering से रिलेटेड मैक्सिमम कंटेंट मैंने कवर कर दिया चैनल पे। बस अब आपके सपोर्ट की जरूरत है, आप इसको जैसे ही 10K करोगे मैं आपको मैनुअल कॉन्सेप्ट भी पढ़ाने वाला हूँ, तो बस उसकी जरूरत है। मैं वेट कर रहा हूँ जैसे होता है practically manual design, practically Excel पे किस तरीके से हम लोग एनालिसिस डिजाइन करते हैं पूरा मैं बताने वाला हूँ। बट आफ्टर 10K, क्योंकि यार ऑफकोर्स मैं इतना मेहनत करूंगा तो मैं आपसे भी थोड़ा सा मेहनत का डिमांड तो करूंगा। और साथ ही साथ आपको और क्या पढ़ के जाना चाहिए, देखो यार ये तो रहा टेक्निकल चीज़ें जो आप पढ़ के ही जाओगे। इसमें आपसे पूछेंगे लाइक प्लम्बिंग के बारे में पूछ सकते हैं, मीन्स मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग होता है ना, तो प्लम्बिंग के बारे में इन the sense कि आप किस तरीके से डक्ट वगैरह लगाओगे। थोड़ा सा आप क्लियर कर लेना कि MEP जो है वो आपका BIM वो भी है, बट वो एक अलग इंटरव्यू है और स्ट्रक्चर एक अलग इंटरव्यू है। दो पार्ट में BIM divide हुआ है, एक में पूरा MEP cover होता है। तो MEP आप जरूरी नहीं कि आपको MEP सीख के इंटरव्यू में आप तभी आप बीम क्रैक कर सकते हो, बिल्कुल भी नहीं। अगर वो स्ट्रक्चर का इंटरव्यू है, मींस बीम स्ट्रक्चर, जिसमें स्ट्रक्चर आर्किटेक्चर ये सारी चीजें कवर करने वाले, तो डेफिनेटली आपको पास करेंगे। और नेविस वर्क सीखा है तो क्या बात है, सुभान अल्लाह। और अगर आपने स्ट्रक्चर में आपने सॉरी MEP में आपने अगर अच्छे तरीके से इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग भी सीख रखा हो, मैकेनिकल प्लम्बिंग, माशाअल्लाह आपकी तो मतलब होना ही होना है, आपका सिलेक्शन तो होना ही होना है। तो ये आप ये दोनों कॉन्सेप्ट को अगर अच्छे तरीके से आप पढ़ लेंगे तो डेफिनेटली हो जाएगा। साथ ही साथ बस थोड़े से बहुत नॉन टेक्निकल क्वेश्चन भी और कुछ टेक्निकल मिक्स करके भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कभी कभी। जैसे क्या होता है, आप इंटरव्यू में बैठते हो तो वहाँ पे सामने पेन स्टैंड होता है, तो आप उसको चेक करते हैं कि इनका 3D modelling कैसी है इनकी, तो क्या बोलेंगे आपको, ये पेन स्टैंड बना के दिखाओ, आप कैसे बना लोगे, ये आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब इसमें विजुअलाइजेशन की बहुत जरूरत होती है। तो कभी कभी क्या करते हैं, आप किसी टेबल के ऊपर एक बुक रखी हुई है, बोलेंगे इसका फ्रंट व्यू बना के दिखाओ, इसका राइट व्यू बना के दिखाओ, या कोई टेबल सोफा रखा हुआ उसका लेफ्ट व्यू क्या होगा, तो आपके क्या समझते हैं, वो आपके विजुअलाइजेशन को चेक करते हैं। तो आप इंटरनेट पर डालिए विजुअलाइजेशन ड्राइंग या पर्सपेक्टिव ड्राइंग आप डाल दीजिए, ढेर सारी ड्राइंग मिल जाएंगी। उनका front view, left view, right view बनाने की बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उनके सामने एक कागज जरूर होता है, A4 A3 paper का कोई ना कोई पेपर साइज होता है, तो वो क्या बोल देंगे आपको, ये पेपर का साइज क्या होता है। ऐसे जो नॉन टेक्निकल थोड़े से कर सकते हो, थोड़े टेक्निकल मिक्स भी कर सकते हो, ये सारे क्वेश्चन आपसे जरूर पूछते हैं।
आपसे पूछ सकते हैं बीम का क्या स्कोप है इंडिया में, तो आप बोलो कि बीम का स्कोप आगे बहुत ज़्यादा है इंडिया में, और अभी जिस तरीके से डिमांडिंग हो रहा है हर जगह पे लोग बीम यूज करना चाहते हैं। वो आपसे पूछेंगे क्यों, तो आपको बताना है कि बीम एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिससे हम बिल्डिंग बनाए नहीं है उससे पहले हमने ऑब्जर्व कर लिया वहाँ पे कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है, कौन कौन सी चीज़ें किस तरीके से हम देख सकते हैं, अच्छा तरीके से हमको विजुलाइज हो गया तो हमारा करोड़ों का जो प्रोजेक्ट है हम पहले से उसको कंफर्म कर लिए कि नहीं ये प्रोजेक्ट सक्सेस ही होगा, उसके बाद हम डिजाइन कर रहे हैं। पहले क्या होता था, पहले हम डिजाइन कर रहे हैं, बीच में प्रॉब्लम आई, अब हमारे पास बनाने के लिए कोई चीज़ नहीं है। इसलिए अभी हम क्या करते हैं, बीम करते ही करते हैं, क्योंकि इतना बड़ा प्रोजेक्ट होता है, करोड़ों का प्रोजेक्ट होता है, तो हम पहले चेक कर लेंगे सारी चीज़ें अगर फिक्स है, क्योंकि चेक करने में मैक्सिमम 10 लाख रुपए में आपका सारा चेकअप हो जाता है। उसके बाद आप जाते हो बनाने के लिए तो बहुत पैसा आपका बच रहा है, इसलिए बीम टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है मार्केट में। और इसके साथ और भी बहुत सी चीज़ें, जैसे कि आपसे पूछते हैं ना कि लाइक आप वाटर के लिए आप क्या रिसोर्सेज बनाते हो, ये सारी चीज़ें बिल्डिंग बाय लॉ में आपको मिल जाएगा। मीन्स आपको अपने घर के अगल बगल ट्रीज वगैरह कितने लगाने हैं, सब कुछ है वहाँ पे, आप थोड़ी सी स्टडी कर लीजिए और इस बीम के लिए इंटरव्यू के लिए जाए, आप डेफिनेटली बीम का इंटरव्यू क्रैक करेंगे। ज़्यादा टफ नहीं होता है, सिर्फ थोड़ा सा रेविट की कमांड्स मैंने पढ़ाया हुआ था कि रेविट में कौन कौन से इंपॉर्टेंट कमांड्स होती हैं, उनको स्टडी कर लीजिएगा, क्योंकि उन कमांड से क्वेश्चन पूछते हैं। उसके साथ एक CTD .ctd करके क्वेश्चन होता है, लाइक autocad में क्वेश्चन होता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो CTD क्या है, CTD क्या है, ये फाइल फॉर्मेट है। जब प्रिंट करते हो आप, प्रिंट करते कलर प्रिंटिंग अगर आपको निकालना है तो .ctd file format आपको उसके अंदर लगाना पड़ेगा, उससे क्या होगा, आपकी कलर प्रिंटिंग आ जाएगी। इसके बाद वर्क प्लेन क्या है, वर्क प्लेन मीन्स आप किस प्लेन में काम करते हो, आप लेआउट में काम करते हो ना, सॉरी आप किस में काम करते हो, आप मॉडल में काम करते हो, ये क्या है, एक वर्क प्लेन है। लेआउट, दो एक्स्ट्रा लेआउट होते हैं ना, तो तीन वर्क प्लेन होते हैं, कौन कौन से बाय डिफॉल्ट, एक मॉडल होता है, एक लेआउट 1, लेआउट 2, किसमें, autocad में। ये तीन वर्क प्लेन होते हैं, इससे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। पर्ज कमांड क्या यूज क्या है, डाटा एक्सट्रैक्शन कमांड का क्या यूज है, इससे क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। अब मैं बात करूंगा रेविट में। रेविट में आपको टेम्पलेट लगाना आता है क्या? अगर आता है बहुत अच्छी बात, नहीं आता तो प्लीज लगाना सीख लीजिएगा। टेम्पलेट लगाना, शॉर्टकट कीज बनाना, फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, पैरामीट्रिक एंड नॉन पैरामीट्रिक दोनों फैमिली, बट स्ट्रक्चरल कंपोनेंट यानी बीम का, कॉलम का सेक्शन बनाना हो किस तरीके से बनाएंगे, रेनफोर्समेंट किस तरीके से रेविट प्रोवाइड करेंगे, इसके बारे में थोड़ी स्टडी। और अगर आपने नेविसवर्क सीख रखा है तो उसके बारे में भी एक दिन डिस्कस करूंगा कि नेविसवर्क में कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो, आप सबके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, कितनी चीज़ें मैं डिस्क्लोज करता हूँ आप सोच भी नहीं सकते हो। ये सारे इंटरव्यू के क्वेश्चन डायरेक्ट आपको मिल रहे हैं, तो अब आपको इतना तो कर सकते हो ना यार कि आप शेयर कर सकते हो, उसको जल्दी से 10K पहुंचाओ। मैं वेट कर रहा हूँ, जल्दी से मैं मैनुअल डिजाइन, एक्सेल पे डिजाइन, ये सारी चीज़ें आपके सामने लेके आने वाला हूँ, बस आपके हेल्प की जरूरत है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।